जहीं दोस्तों देख फिर से हम लोग आपिस आगे हैं ट्रक मास्टर्स इंडिया में और जैसे हमने पिछली वीडियो में देखा तक कि हम लोगों ने अजमेर तक का ट्रांस्पोर्ट शिप्मेंट पूरा कर दिया था और अब बारी है वापस से हम लोगों को एक और नए शि प्रदिकारा रही है तो आज हम लोग यह करने वाले हैं और यह हो जाएगा पूरा हमारा EAST से लेकर के वैस्ट तक का पूरा हो जाएगा कितना लंबा सफर होगा और भाई जगनात बाबा की नगरी से लोग नासिक तक जाएंगे और नासिक में आपको पता है बाबा तर्मब के शर तो निगलते हैं हम लोग अपनी जर्नी पे देखते हैं भाई कितना लंबा सफर कैसे होने वाला है कैसे ये पूरा होगा हलकि ये सफर बहुत लंबा है तो उम्मीद करते हैं कि रास्ते में मज़ा बहुत आने वाली है अभी फिलाल हम लोगों ने बाहिए अबना चुट्रक है वो शुरू कर दिया है चलाना और निकलते हैं जल्दी से ट्रांस्पोर्ट से बाहर होता क्या है कि ट्रांस्पोर्ट से बाहर निकलने के बाद हम लोगों की जो सेफटी होती है वो बहुत ही मलब कम हो जाती है क्योंकि ट्रांस्पोर्ट के अंदर तो हम लोगों कोई नहीं कुछ कह सकता अगर ट्रांसपोर्ट से निकलने के बाद भाई कुछ भी हो सकता है अलाकि इसमें एक चीज हमने देख़ा की इसमें कोई भी पुलीस की गारी पुलीस का कोई भी आदमी अलाक कुछ भी ऐसा की जैसे RTOs होते हैं रोट ट्रांसपोर्ट में या कोई और चीज जैसे पेपर चेकिंग बॉरडर पर फेपर्स चेक होते हैं तो यह सब चीज़े अगर इसमें डालते तो बहुत अच्छा होता हूँ भाई यह क्या हो रहा है ये ऐर आरे ये चीज तो गलत है य और ये देखो लोगों ने आपेशली वीडियों में जिस बड़ी प्रॉब्लम के बारे में बात करी थी ना वो यही प्रॉब्लम है और हमें लग रहा है कि यह प्रॉब्लम सिर्फ यहीं पर है या कहीं और तो बात में पता चलेगा क्यार देखो मतलब ये कोई तरीका नहीं होता कि अगर हम लोगों ने इतना बड़ा कंसाइमेंट लिया है या इतना बड़ा रूट अगर हम लोगों ने लिया है तो कम से कम इन लोगों को रूट देना चाहिए था मगर इन लोगों ने देखे रूट को ही बंद कर रखा है य इपने अगली तरफ देखते हैं वहाँ पे इधर से तो यार कुछ हुआ नहीं और शायद इधर से भी रास्ते वस्ते बंदो तो भी पता चली ही जाएगा कि इधर से बनों को निकलना है तो यहीं से मौड लेते हैं तो यह बड़ी प्रॉब्लम वाली चीज हो रही है कि अगर गेम में मैप लोड हुआ है तो कम से कम इनको उस रूट का मैप तो अन रखना चाहिए तो प्रॉब्लम हो यह इनको देखना चाहिए तो यह थोड़ा सा मारा जो ट्रक है वो डिस बैलन्स होता हुआ तो शायद हम लोग सही रास्ते पर आ चुके है क्योंकि इधर से तो भाई सारे रास्ते खुले हुए आप देखते हैं कि ब्रिज में आगे जाने के बाद ब्रिज पर फिर क्या होता है क्योंकि लगबग लोग निकाल आया और दो भाई भी वी साड़े साथ सो क्यूमिटर बचा हुआ है सो सकते हैं किद्ल लंबी दूरी हो पोजह सागे साथ साथ सो किल Umक्ल मेटर को बैख साजी साड़े 600 km के असपा 100 km का सफर कर चुके हैं और अभी भी हम लोगों को प्रॉपर एक मार्किंग नहीं मिलिया देखते हैं यहां पर क्या दिखा रहा है यहां पर देखो भाई नासिक नहीं लिखा हुआ है पूरी संबल पूर बस यही सब चीज़े लिखी हुई है तो हमें ल सब्सक्राइब अगर अगर पर कोई कट नहीं चाहिए यहां पर दो सकता है बिरिस से मुड़ने के लिए दिखा तो रहा है देखते हैं मुड़के यारी यह बड़ी बड़ी दिक्कत वाली चीज यारी जो बस वस ही है आपस में बिड़ा देते हैं यह वरी खराब वाली च चलेगा दो ऐक और यह एक और हैवेब का रहा रहा है आगे रास्तावस्ता है नहीं पीजिए बता रहा है तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी कि यार दो एक ब्रिज है कि री क्या प्रोब्रम है वह तो आगे ही पता चलेगी को फिरसे यहाँ पे दोटोनासि Below कर दिया कि यह कुछ तो इनका चल रहा है कुछ इनकी वड़ी प्रोब्रोब्लम चल रही है वह तो आया है कैसे है वो तो समझ में नहीं हुं पिलाल पता चल जाएगा भी फिर थोड़े दिर और उन्तजार करने के बाद तो कि अगर यहां पर ऐसा रहा और आगे जाकर कि अगर हम लोगों को जाई दर उदर होना पड़ा या कुछ ऐसा हुआ तो बहुत बहुत बड़ी प्रब्लम होजा जाएकि क्यों कि यह जजीन नहीं करनी चाहे इन लोगों को कि यह दो हो भाई यह भाई यह दो है सामने दो भाई बंद है यह बहुत खरआब सीज हो गया कि मतलब ने लोगों ने दो को यहां से बिल्कुल नासिक नासिक दिखाया और अभी साड़े 500 गिलो मेटर पूरा बंद पड़ा हुए रास्ता तो यह चीज नहीं होनी चीज यह तियार यह बहुत खराब चीज है तो क्यार कोई बात नहीं लोग यहीं पर खतम करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक क्लिये जाएं